आपका फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम Fillet command को सीखेंगे, साथ में Chamfer command को भी सीखेंगे। देखिए, fillet command simply rounds a sharp corners, या फिर बोले तो इंजीनियरिंग में जितने भी पार्ट्स शार्प कॉर्नर के होते हैं तो किसी को चोट न पहुंचाए तो उसको गोलाई देते हैं। इस गोलाई को हम बोलते हैं fillet. Fillet command rounds a sharp corners. ऐसा क्यों कि इंजीनियरिंग में अगर कोई ऑब्जेक्ट है उसके कॉर्नर बहुत शार्प होते हैं, किसी को चोट पहुंचा सकते हैं, तो उसको हम गोलाई देते हैं और इसी गोलाई को Fillet बोलते हैं। So intersection of two lines, arc, circle और polyline vertices with a radius can be given a fillet. ठीक है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट देखिए कि यहाँ पे शार्प कॉर्नर था, यहाँ पे भी शार्प कॉर्नर, यहाँ पे भी शार्प कॉर्नर है, तो यहाँ के वन और टू सिलेक्ट करेंगे, अगर कुछ स्पेसिफिक radius देंगे तो उसके हिसाब से यहाँ पे कॉर्नर में कन्वर्ट हो जाएगा Fillet में। उसी तरह अगर यहाँ पे अगर हम Fillet देंगे तो उसका कॉर्नर इस तरह से Fillet हो जाएगा। सो, आप कंपेयर कर सकते हैं कि बिफोर Fillet क्या है और आफ्टर Fillet क्या है। Now it only require radius, तो इस command की एक ही डिमांड है कि आपको radius वैल्यू देनी पड़ेगी। क्या होगा अगर आप जीरो रखेंगे तो देखते हैं आगे। So specify only the radius and select the objects end to be filleted. यहाँ पे देखिए, अगर मैं यहाँ से सिलेक्ट करूँगा इसको वन और टू को, तो देखिए ऑब्जेक्ट इस तरह से Fillet होगा। यहाँ पे ध्यान दीजिए, ठीक है। उसी तरह क्या हो रहा है कि ये जो दो ऑब्जेक्ट है दोनों को कांटेक्ट नहीं कर रहे, इंटरसेक्ट नहीं कर रहे, फिर भी Fillet बन रही है जो हमने वैल्यूज दी हुई हैं, ठीक है। The object to be filleted do not have to completely intersect और can overlap, यानी कि ज़रूरी नहीं है कि वो इंटरसेक्ट करे, ओवरलैप भी चलेगा, जहाँ पे यहाँ पे इस Exercise में दिखाया गया है, ठीक है। ये एक दूसरे को क्रॉस कर रहे हैं, ओवरलैप कर रहे हैं और यहाँ पे इंटरसेक्ट ही नहीं कर रहे हैं। These are not intersecting but these are overlapping. दोनों ही केस में देखिए क्या हो रहा है, you can specify whether और not object are automatically extended और ट्रिम। देखिए Fillet में होता क्या है, यहाँ पे हमने Fillet तो बना दी, लेकिन इन लाइन का क्या होगा, ये दोनों जो टुकड़े हैं लाइन के अपने आप ट्रिम हो जाएंगे। तो जो मोड बोलते हैं वो एक्सटेंडेड हो सकता है और ट्रिम हो सकता है। By default it is always set to trim, क्योंकि Fillet बनानी है तो ये एक्स्ट्रा लाइन को क्या करना है, ट्रिम ही तो करना है। अगर आप उसको एक्सटेंड कर दें तो वैसा ही रहेगा और ट्रिम, सॉरी ऐसा ही रहेगा और Fillet बन जाएगा, ये कॉर्नर वैसा ही रहेगा। तो यहाँ पे देखिए कि ये जो दोनों ऑप्शन से ओवरलैप हो रहे हैं तो वहाँ से भी हमने क्या कर दिया, Fillet बना दिया। ये दो पार्ट एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं कर रहे हैं, फिर भी हमने Fillet ऑप्शन दिए, तो देखिए कि ये वाला पार्ट ट्रिम हो गया और हमने इस तरह से Fillet ले ली, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, इसको भी अगर हम देंगे, दोनों को इंटरसेक्ट नहीं कर रहे हैं तो भी Fillet command क्या करेगा, दोनों को कनेक्ट करने की कोशिश करेगा जो हमने स्पेसिफाई करी हुई है। यहाँ पे देखिए तीसरा जो ऑप्शन है, दो सर्कल एक दूसरे को बिल्कुल टच नहीं कर रहे हैं, फिर भी जो भी radius देंगे तो उसमें से पास होती हुई क्या होगी, फिलेट बन जाएगी। आप बोलेंगे इसको ट्रिम कमांड से भी बना सकते हैं, ऐसा सर्कल ड्रॉ करके उसको ट्रिम कर सक-, कर सकते हैं, लेकिन fillet command is much more easier in certain application. If parallel object are selected, यहाँ पे देखिए फिगर में, तो क्या होगा, तो दोनों के बीच में जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है उसको डायमीटर समझ के उसका आधा लेके वो क्या करेगा, Fillet command इस तरह से कैपिंग कर देगा। यहाँ पे आउटपुट देखिए, ठीक है। So the fillet is automatically created to the correct radius. अगर दो पैरेलल ऑब्जेक्ट को हम फिलेट कर दे, वहां पे कोई भी वैल्यू आप ऐड करिए कोई काम नहीं करेगा, अपने हिसाब से वो Fillet command ले लेगा। With polyline options, the polyline can be filleted at the same radius at the all vertices at the same time, right? So this will save your time. देखिए यहाँ पे देखिए पॉलीलाइन, अब इतने सारे कॉर्नर्स है, एक दो तीन और चार कॉर्नर है, उनको फिलेट करना है। तो Fillet command में प्रॉब्लम यही है, आप Fillet command शुरू करेंगे, radius देंगे और क्लिक करेंगे तो हो जाएगा और कमांड बंद हो जाता है, ठीक है। तो बार बार उसको लेना पड़ता है। उसमें एक ऑप्शन होता है पॉलीलाइन। अगर आपका ऑब्जेक्ट पॉलीलाइन है तो उसके सारे वर्टाइसेस एक साथ क्या करेंगे, फिलेट हो जाएंगे, तो उसका ही बेनिफिट है। So this will save the times. The multiple options let you continue filleting at multiple locations without exiting. तो मैंने बोला कि भाई Fillet command शुरू करते हैं तो एक बार होगा फिर बंद हो जाएगा, लेकिन चालू ही रखना है, अलग-अलग जगह पर बार-बार करना है, तो मल्टीपल ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। देखिए कुछ स्पेसिफिक ऑप्शंस भी हैं। अगर आप ट्रिम नो ट्रिम जो ऑप्शंस है वहां पे अगर नो ट्रिम करेंगे तो फिलेट होगा, लेकिन कॉर्नर वैसा ही रहेगा जो मैंने अभी बताया, लेकिन आप ट्रिम ऑप्शन रखेंगे तो कॉर्नर नहीं रहेगा, ठीक है। So trim no trim options enable fillet to trim the entity और leave as it is with filleted corner. Last जो ऑप्शंस है, after selecting first object and pressing shift and selecting the second object will create fillet with sharp corner, that means radius will be zero. यहाँ पे एग्जांपल देखिए, दोनों लाइन जो है एक दूसरे को टच नहीं कर रही है। आपने Fillet command लिया, मान लीजिए कि वैल्यू आपने एंटर करी टेन है, लेकिन उस समय एक बार आपको इसको सिलेक्ट कर दीजिए, दूसरे ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करने से पहले शिफ्ट दबा के रखिए, फिर सेकंड को सिलेक्ट कीजिए, तो अपने आप इस तरह से शार्प कॉर्नर बनाएगा fillet command instead of creating the ten radius fillet, ठीक है। तो ये थोड़ा शॉर्टकट है, ध्यान रखिएगा।
आइए Exercise करते हैं Fillet command की। यहाँ पे देखिए मुझे फिलेट की वैल्यू दी गई है पॉइंट ट्वेंटी फाइव, तो इस कॉर्नर को करना है, इसको करना है और फिर इसको करना है। मैं चाहूँ तो मल्टीपल ऑप्शन ले सकता हूँ, लेकिन उसके साथ ये कॉर्नर भी हो जाएगा, ये भी हो जाएगा और ये भी हो जाएगा, तो मैं वो ऑप्शन चूज़ नहीं करूँगा। सो Fillet command लूँगा, आर प्रेस करूँगा और radius एंटर करूँगा पॉइंट ट्वेंटी फाइव। उसके बाद मल्टीपल ऑप्शन लूँगा, इसको इसको टच करूँगा, यहाँ पे हो गई, इसको इसको टच करूँगा, यहाँ पे हो गई, इसको इसको टच करूँगा, यहाँ पे हो गई। सो इस तरह से हम पहले Exercise करेंगे। दिस, दूसरे में क्या करना है कि देखिए ये रॉ फिगर है और उसका आउटपुट ये है, तो हम क्या कर सकते हैं कि यहाँ पे ट्रिम जो ऑप्शंस है वो ऑन ही रखेंगे और जब भी हम इसको सिलेक्ट करेंगे तो ये पार्ट निकल जाएगा। ठीक है, इसको हम सिलेक्ट करेंगे तो इसको एक्सटेंड कर देगा और ये पार्ट निकल जाएगा। ये यहाँ पे एक्सटेंड होगा, यहाँ पे एक्सटेंड होगा। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, Fillet command को इस्तेमाल करते हुए इस तरह से डिजायर आउटपुट हमें मिलेगा। तीसरे ऑप्शन में क्या है कि हम पॉलीलाइन ऑप्शन को इस्तेमाल करेंगे। That means all the four जितने भी सारे वर्टाइसेस है, जितने भी कॉर्नर है, एक साथ दिए गए वैल्यू पर फिलेट करेंगे। और लास्ट जो Exercise है अपनी, उसमें क्या है कि सारी lines पैरेलल है, तो इस तरह से अपने क्या मिलेगा, आउटपुट मिलेगा। यहाँ पे ध्यान रखिए कि कौन से सिलेक्ट करते हैं। देखिए अगर मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ फिर यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ये ऑब्जेक्ट एक्सटेंड होके इस तरह से फिलेट बनाएगा, लेकिन मुझे आउटपुट ऐसा चाहिए तो फिर मैं क्या करूँगा कि भाई मुझे ये अंदर वाली पहले लाइन सिलेक्ट करेंगे उसके बाद करनी पड़ेगी, तो अपने आप इस तरह से क्या होगा, अपने आप इस तरह से फिलेट हो जाएगा छोटा लेंथ के साथ। ठीक है, तो आइए कोशिश करते हैं ऑटोकैड में। अब Fillet command को ओपन कर लीजिए जो दी गई हुई है Modifying Three Tools में, और folder number M two move copy rotate and fillet, और इस फाइल को लोकेट करके ओपन कर लीजिए फिलेट को। सो ये हमारी फाइल है। सो एफ फॉर फिलेट उसका शॉर्टकट है, आप चाहे तो यहाँ से भी ले सकते हैं, होम टैब में मॉडिफाइंग पैनल में यहाँ पे अवेलेबल है। ठीक है, अब देखिए कमांड प्रॉम्प्ट में क्या बता रहा है, कुछ सेटिंग्स का ऑप्शंस डिस्प्ले कर रहा है। मोड क्या है, ट्रिम है, radius कितनी है, ज़ीरो है, तो हम मोड को ट्रिम ही रखेंगे और radius को बदलने की कोशिश करेंगे। तो इसके लिए आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं या फिर राइट क्लिक करके radius क्लियर कीजिए। अब वैल्यू कितनी डालनी है, ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव। ठीक है, अब देखिए मुझे तीन कॉर्नर पर करना है। अगर मैं इस तरह से करूँगा ऐसे और ऐसे तो चलो फिलेट तो हो गया, लेकिन कमांड भी बंद हो गया। ठीक है, तो क्या करना है, हमें मल्टीपल ऑप्शन इस्तेमाल करना होगा। तो कंट्रोल जी, फिर से एफ फॉर Fillet, radius देखिए command प्रॉम्प्ट में जीरो दिखा रहा है तो हम सेट करेंगे radius 0.25। अब इस बार राइट क्लिक करके मैं मल्टीपल ऑप्शन लूँगा, ठीक है। तो ये वाला सिलेक्ट करूँगा, ये कॉर्नर हो गया, ये ये हो गया। तो बारी बारी से सिलेक्ट कीजिए, देखिए Fillet command एग्जिट नहीं कर रहा है, चालू ही रहता है, ठीक है। तो ये ऑप्शंस हैं और इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, Fillet command का इस्तेमाल करते हुए तीन कॉर्नर पर हम फिलेट दे सकते हैं। आइए हम इसको कोशिश करते हैं Fillet command को, एफ फॉर फॉर Fillet. अब देखिए मैं यहाँ पे ये क्लिक कर रहा हूँ और ये कर रहा हूँ, तो क्या हो रहा है देखिए, ट्रिम होके कॉर्नर 0.25 का फिलेट हो गया। लेकिन हमें ऐसा आउटपुट नहीं चाहिए, हमें तो ऐसा आउटपुट चाहिए। तो क्या करेंगे, चलो एफ फॉर Fillet. अब सिलेक्ट करते समय मैं शिफ्ट, पहला ये इसको सिलेक्ट करूंगा, फिर शिफ्ट दबाऊंगा, ये हो गया। फिर से command लीजिए, सिलेक्ट कीजिए या फिर मल्टीपल ऑप्शन ले लीजिए। चलो इसको सिलेक्ट कीजिए और शिफ्ट दबा के इसको कीजिए, फिर इसको सिलेक्ट कीजिए, शिफ्ट दबाइए और इसको सिलेक्ट कीजिए। यानी कि शिफ्ट ऑप्शन को इस्तेमाल करते हुए मैं क्या कर रहा हूँ, जीरो radius एंटर कर रहा हूँ। So fillet corner sharp corner बन रहे हैं, फिलेटेड कॉर्नर नहीं बन रहे। तो एक थोड़ा सा एडवांस ऑप्शन है अगर आपको ऐसा आउटपुट चाहिए तो। सो पान कीजिए command को। आइए कोशिश करते हैं इस Exercise को। अब मैं इस बार यहाँ से लूँगा Fillet command मॉडिफाइंग पैनल से, क्लिक it. अब देखिए सारे के सारे कॉर्नर्स जो हैं वर्टाइसिस है, उनका वैल्यू कितना है, फिलेटेड वैल्यू कितना है, 0.25। तो राइट क्लिक radius 0.25, ठीक है। इस बार मैं पॉलीलाइन ऑप्शन इस्तेमाल करूंगा, राइट क्लिक पॉलीलाइन। अब जैसे ही मैं सिलेक्ट करने की कोशिश करूंगा तो सारे के सारे कॉर्नर देखिए एक साथ दिखाई दे रहे, देखिए इस तरह से। तो यही तो एडवांटेज है कि टाइम भी बच रहा है और हमारा काम भी हो रहा है। That's why in fillet polyline option is given. आइए इसको ट्राई करते हैं। यहाँ पे दो लाइन पैरेलल है, टोटल छः है, एक दूसरे से पैरेलल। तो क्या होगा, मैं Fillet command लेता हूँ, ठीक है, राइट क्लिक radius देता हूँ, चलो radius भी दे देता हूँ, लेट से 0.5। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, ये सारे के सारे पैरेलल हैं, ठीक है। Again I repeat it, choose multiple option. जब भी दो लाइन पैरेलल होती है तो radius वैल्यू अपने आप AutoCAD डिसाइड करता है, हमारी दी हुई पे वो इस्तेमाल नहीं करेगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे मैं इसको क्लिक करूँगा, फिर इसको क्लिक करूँगा, इसको क्लिक करूँगा, फिर इसको क्लिक करूँगा। तो देखिए हमारा आउटपुट क्या हो रहा है, हमारा जो डिजायर आउटपुट है उसके हिसाब से हो रहा है। तो जब भी आप पैरेलल लाइन को फिलेट करेंगे तो ये अपने आप वैल्यू डिसाइड करेगा, अपनी दी हुई वैल्यू को वो इग्नोर कर देगा। आइए अब कोशिश करते हैं Chamfer command को। देखिए Fillet और Chamfer are basically treating the corners. So fillet क्या करती है, गोलाई दे रही है, Chamfer command उसी कॉर्नर को एक एंगल पर कट करेगा, ठीक है। So chamfer represent another way to finish the sharp corners by adding angle line. तो ये लाइन एंगल ऐड करता है, ठीक है, इस तरह से एंगल लाइन वो ऐड करता है Chamfer command. अगर Fillet command होता तो इस तरह से गोलाई ऐड करता है। तो दोनों में डिफरेंस यही है, एक एंगल लाइन ऐड करता है जो Chamfer command है, Fillet command गोलाई ऐड करता है, लेकिन दोनों ही कॉर्नर को ट्रीट करते हैं। देखिए क्या ऑप्शंस हैं। तो अपना ये कॉर्नर पॉइंट है, ठीक है, ये अपना कॉर्नर पॉइंट, वहां से डिस्टेंस देना है या फिर यहाँ ये दूसरा डिस्टेंस देना है। तो दो डिस्टेंस देने पड़ेंगे, first distance and second distance. दोनों एक वैल्यू हो सकते हैं और अलग भी हो सकते हैं। दूसरा जो मेथड है उसको बोलते हैं एंगल डिस्टेंस मेथड। तो पहला हमने जो डिस्कस किया बोलते हैं डिस्टेंस डिस्टेंस मेथड, ठीक है, उसमें दो डिस्टेंस देने होते हैं, लेकिन जो दूसरा ऑप्शन है उसमें एक डिस्टेंस दीजिए और फिर एंगल दीजिए। तो होगा क्या, यहाँ से वो डिस्टेंस को लेगा, उसके बाद जो भी एंगल देंगे लेट से 60 डिग्री, तो 60 डिग्री तक एंगल लाइन ड्रॉ कर देगा, ठीक है। अब एग्जाम्पल लेते हैं कि मेरा फर्स्ट डिस्टेंस यहाँ पे कितना है, 0.5 है, और यहाँ पे कितना 0.8 है। अब सिलेक्शन में मैं गलती करूंगा कि पहला जब 0.5 मैंने डिस्टेंस दिया था, यहाँ पे सिलेक्ट करनी थी लाइन, उसी जगह मैंने ये सिलेक्ट कर दिया तो उल्टा हो जाएगा, इस तरह से इस तरह से कटिंग हो जाए, क्योंकि ये 0.5 छोड़ेगा और ये 0.8 होगा। तो ध्यान रहे कि फर्स्ट डिस्टेंस और सेकंड डिस्टेंस कौन से है और किस लाइन के लिए है, उसके हिसाब से आपको सिलेक्शन करना पड़ेगा, वरना उल्टा रिजल्ट आएगा। So the current method and the previously specified values are displayed the command prompt along with the options. Fillet की तरह ही जब भी आप कमांड शुरू करेंगे तो दिखाएगा भी कौन सी मेथड एक्टिव है, कौन से वैल्यू आपने इस्तेमाल करे हैं। So the trim setting automatically trim and extend the line selected for the chamfer. देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, जब भी मैं Chamfer करूंगा तो इस लाइन को वो उड़ा देगा, कट कर देगा और Chamfer बनाएगा। तो this will be your output. ऐसा भी हो सकता है कि दोनों कनेक्टेड ना हो, लेकिन दोनों को कैसे कर सकते हैं हम, इस तरह से ज्वाइंट भी कर सकते हैं। सो Chamfer will trim और extend. So with polyline options, polyline can be chamfered with same radius. Sorry, यहाँ पे गलत गलत है, radius नहीं होना चाहिए, डिस्टेंस होना चाहिए at all vertices at the same time. So this will save time just like a fillet command. If you shift select the second line, will produce the sharp corner instead of chamfer, जो हमने सीखे थे Fillet command में। तो आइए कोशिश करते हैं उसको कैसे प्रैक्टिकली करें। तो आप Exercise ओपन कर लीजिए, ये वाली Exercise आप ओपन कर लीजिए, राइट क्लिक ओपन।
चलिए, तो यहाँ से मैं लूँगा फिलेट के पास में Chamfer command होता है, क्लिक इट. अब देखिए मुझे डिस्टेंस देना है तो इस कॉर्नर से पंद्रह और इस तरह से पंद्रह, तो राइट क्लिक डिस्टेंस ऑप्शन। तो पूछ रहा है कि पहला डिस्टेंस आप कितना देंगे। देखिए मैंने पहले ही प्रैक्टिस किया हुआ है तो पॉइंट वन दिखा रहा है, तो मैं जाऊंगा जीरो पॉइंट फिफ्टीन में। तो पहला डिस्टेंस मेरा कौन सा है, फिफ्टीन। अब पूछ रहा है सेकंड डिस्टेंस दीजिए, देना पड़ेगा जीरो पॉइंट फिफ्टीन। दोनों ही सेम वैल्यू है। जब भी डिस्टेंस मेथड में ऑप्शंस में वैल्यू सेम रहेगा सो उस समय selection of line order will not be important. If they are unequal then they are important. यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ और यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ। देखिए जस्ट प्रीव्यू बता रहा है, प्रीव्यू में बहुत क्लियरली दिख रहा है कि यहाँ से इस कॉर्नर से पॉइंट फिफ्टीन और इस कॉर्नर से लेफ्ट साइड भी पॉइंट फिफ्टीन छोड़ के वो एंगल लाइन बनाएगा। तो बहुत सिंपल है। Let control Z, again C C H A chamfer shortcut. देख लीजिए कमांड प्रॉम्प्ट में अभी मैंने Chamfer इस्तेमाल किया था तो वो याद रख रहा है कि कौन से डिस्टेंस मैंने एंटर करे, तो मुझे यही चाहिए, तो मैं जाके सीधा कर दूंगा यहाँ पे और यहाँ पे, ठीक है। आइए दूसरी कोशिश करते हैं, दूसरी method C H A chamfer. अब मैं क्या करूँगा, एंगल ऑप्शन लूंगा, तो राइट क्लिक एंगल। अब पूछ रहा है कि पहले डिस्टेंस दीजिए, तो मैं पॉइंट फिफ्टीन लिख दूंगा, ठीक है। अब पूछ रहा है एंगल दीजिए, तो एंगल दूंगा सिक्सटी। इसका क्या मतलब है, तो इस कॉर्नर से पॉइंट फिफ्टीन डायमेंशन नीचे आएगा AutoCAD, फिर सिक्सटी डिग्री लेकर एंगल लाइन ड्रॉ कर देगा, बाकी जो कॉर्नर की लाइन बची उसको ट्रिम कर देगा। So this is your fifteen distance and this is your second choice, ठीक है। आइए मैं कंट्रोल जी करता हूँ और उल्टा सिलेक्शन करता हूँ, देखते हैं कि किस तरह से Chamfer होता है। So C H A chamfer, again let's take angle options. Now length है फिफ्टीन, वही रखेंगे, और एंगल सिक्सटी। अब मैं गलती कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा फिर ये करूँगा, तो देखिए क्या हो रहा है, प्रॉब्लम हो रहा है। यहाँ से फिफ्टीन लेकर यहाँ तक जाना है उसको, लेकिन जो एंगल लाइन बन रही है वो इस लाइन से आउट जा रही है, इसलिए बन नहीं रहा है, ठीक है। Again let's repeat it again. तो पहले ये सिलेक्ट करूँगा फिर ये सिलेक्ट करूँगा, तो ये जो डिस्टेंस है इस लाइन से भी ज़्यादा है, इसलिए मैं रिवर्स ऑर्डर में उसको अप्लाई नहीं कर पा रहा हूँ। सो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, Chamfer को इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए कोशिश करते हैं कि अगर पोली, पॉली लाइन ऑब्जेक्ट है तो सारे कॉर्नर एक साथ कैसे कर सकते हैं। तो सी एच ए Chamfer.
अब मैं क्या करूँगा, डिस्टेंस लूँगा तो 0.1 0.1। अब मैं क्या करूँगा, पॉलीलाइन ऑब्जेक्ट लूँगा और यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा। तो देखिए प्रीव्यू दिखा रहा है, अगर मैं क्लिक कर दूंगा तो ऐसा ऑब्जेक्ट बन जाएगा, ठीक है। अब आइए मैं कंट्रोल जी करता हूँ, कुछ और दिखाता हूँ। तो सी एच ए चैम्फर, डिस्टेंस में मेथड लूँगा पॉइंट वन पॉइंट वन, ठीक है। अब देखिए मेथड जो अपनी है, यहाँ पे जाइए, क्या कर रहा है, एंगल डिस्टेंस मेथड से भी स्विच ओवर कर सकते हैं, यहाँ पे दिखाया गया है, लेकिन मैं अभी जो जा रहा हूँ डिस्टेंस में ही जा रहा हूँ, ठीक है। अब देखिए ट्रिम पर क्लिक कीजिए या फिर राइट क्लिक करके ट्रिम को लीजिए, तो ऑप्शन रहा है नो ट्रिम। अब मैं पॉलीलाइन को ले रहा हूँ, इसका क्या मतलब हुआ कि भाई ट्रिम तो करेगा नहीं लेकिन चैम्फर बना के देगा। तो जब आप डिफ़ॉल्ट ऑप्शन ट्रिम को नो ट्रिम में कन्वर्ट करेंगे तो चैम्फर बनेगा, लेकिन जो कॉर्नर्स है वो वैसे ही रहेंगे। So generally this is not the output we normally required, right? So let's go for control Z and try it again. Chamfer trim जो है उसको हम ट्रिम ऑप्शन रखेंगे, फिर डिस्टेंस में जाएंगे पॉइंट वन पॉइंट वन दोनों ही डिस्टेंस। अब पॉलीलाइन और सिलेक्ट कीजिए, तो देखिए प्रॉपरली चैम्फर हो गए, कॉर्नर छूट नहीं गए, ठीक है।